नमस्कार किसान साथियों, आज हम जानेंगे बारिश की अधिकता से अपनी फसल को कैसे बचाएं। अधिक बारिश होने के कारण खेत में पानी भर जाता है, जिस वजह से कपास या मिर्च के पौधे की जड़ें मिट्टी से पोषक तत्व ग्रहण नहीं कर पाती और इसी वजह से पौधे की जड़ों में फंगस लग जाती है। तत्पश्चात एक एक करके सभी पौधे सूखने लगते हैं। ऐसा अक्सर सावन के महीने में होता है, क्योंकि इस महीने में तेज बारिश होती है और बारिश के तुरंत बाद तेज धूप निकल आती है, जिस वजह से पौधा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करने में असमर्थ हो जाता है। इसलिए हमें कपास और मिर्च की फसल को ऐसी जगह बोना चाहिए जहां पानी ना भरे, और यदि पानी भर गया है तो उस पानी को खेत के चारों तरफ नाली बनाकर निकाला जा सके। इसके अलावा हम रासायनिक खाद का उपयोग भी कर सकते हैं, जो पौधे में पोषक तत्वों की कमी को पूरा करके प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को बरकरार करे।